कि हलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का ई-learning में दुर्गेश में सीडीपी की एक नई क्लास के साथ मैं पुर्गेश आप सभी का स्वागत हैं फ्रेंड ये क्लासे आपकी आगामी रीट रीट और यूपी टेट और जो भी आगामी हमारी परिछाएं होने वारे हैं अच्छी तरीके से प्रिपर होंगे जो की फरिच्छा में सीजे तोर से आपको मदद पहुचाएंगे इस क्लास से स्वेंग जुड़े और वीडियो को सभी सातियों तक शेयर करेंगा फ्रेंड क्लास प्रादव हो चुकी है जल्दी जल्दी तभी साति लाइवा जाईए यह कलास आपके लिए बेहत्ज मारत्पूर है चले फ्रेंड करदी एंवोग're पहला प्राम प्रादम कर दिया है हैं अधिहम तब तक संबहत्र नहीं है कि आधिगम तबत्र तक संबहत्न नहीं जब तक कि व्यक्ति की सारी नेक्वा मानतिक रूसते नहीं हो क्या फ्रेंड बहुत सिंपल सा कोश्चन है इस कोश्चन के लिए पड़ा पड़ा एंसर कमेंट करें फ्रेंड कि अधिकम तब तक संभव नहीं होता है जब तक व्यक्तिका सारीरिक और मालतिक जो दसा होती है किस रूप में किस रूप में तयर नहीं हो या तत्पर हो परिपापको हो और मानतिक रूप से तत्पर नहीं हो परिपापको नहीं हो तूज को बड़ा नहीं हो इन में से तभी से अधिकम नहीं हो पाना संभव नहीं है कहने का मतलब फ्रेंड कि यदी बच्चा यदी बच्चा बोल नहीं पा रहा है तो अग उस तक कैसे पड़ेगा यदी बच्चा बोल नहीं पा रहा है तो पुस्तक कैसे पड़ेगा यदि बच्चा अभी खड़े नहीं हो पा रहा है तो दोड़ कैसे पाएगा कहने का मतलब जब विक्चा सारी वी गुरूप से मांतिक गुरूप से परिपक हो तभी उचित अधिगर्म करा जा सकता है अन्य था नहीं करा जा सकता है यहां विकल नमर 20 कोश्चिन का बिल्कुर सही जवाब होगा क्यों होगा। यह भी आपको नहीं जान लिए विकल नमर 20 कोश्चिन का बिल्कुर सही जवाब है वी धुर एट एक स reflecting करेंगे अन्य χbor तरव सारी वीं को इस थे पमांतिक से परितिक नहीं हो बढ़ेंगे तैस्प्र का यहां पर कर रहे है जब तक Sari Rating나 सबू encrypted कोних दो Shawn लेकिन यहां पर अधिकम कियं प्रारंविक बाश्ता की बात कर रहे हैं कि रटने की आदत से क्या हानी होती है बुद्धिक उन्ठीद होती है पाड़करम के अत्रिक और कुछ पढ़ने की रूची पाइदा नहीं होती है मौली किंतन में बाधा पढ़ती है अगला है बेक्तित का ताई विकात नहीं होता है रटने की आदत से क्या हानी होती है लेकिन उचित हानी क्या होती है चलिए विकल्प नंबर C और B और मौली किंतन में बाधा पढ़ती है जहां से बालग चिंतन करके प्रसनों के जवाब होता है उसमें जो स्रिजनात्मक्ता का गुड़ है वह विक्सित नहीं होगा अथार तो वह मौलिक चिंतन नहीं करवाएगा इसलिए विकल्प नंबर C स्कोष्चन का बेकुस तहीं जवाएब होगा पार्टर्ण के अतरिक कुछ और पढ़ने के रुच्छ पैदा नहीं होगी यहां यह भी होगा लेकिन यहां है कि जो है आपर विकल्प नंबर C है आगे फ्रेंड उत्तर बाल्या वस्ता का टाइं बाल्यावस्ता का समयक्षीमा कब होता है एक से तीन वर्थ तीन दे चाहाइब होता है यह सहाथ्वा वस्ता के लिए हो ठीक है सैसवा वास्ता के लिए पहत्वावस्ता बाले वस्ता में बाले वस्ता के लिए जो पूरु होता है उसके लिए च्छा से नव और उस्तर के लिए नव से बार है तो फ्रेंड यहां पर पुछा जा रहा है उस्तर के लिए उस्तर के लिए उस्तर के लिए यहां पर जो बारा वाला आफसर वहाई से हो लेकिन यहां पर हमारे विकल्ब में शहाँ से बार दिया तो उसी को हम सही मानेंगे जो उत्तर वाले होता का समय सिमा तर फ्रेंड ये अच्छा थे 12 वर्स होता है तो विकल्ब लोग जो लोग जितने वी साथी क्लास में फिर से बार वेलकम है सभी को रादे रादे सभी को नमस्कार जुड़ जाएए फ्रेंड वीडियो को सेर कर देजेगा यह वीडियो आपके लिए निश्चित तोर पर मददगार सावित होने वाली है तो इसी उत्देश से आप तभ इंपोर्टेंट है यदि आप सिच्छक बनने के लिए चुक हैं तो बाल विकास आपके लिए एक बेहुत सब्जेक की उरुप में आपके लिए उप्योगी है आपको निश्चित तोर पर इसकी अच्छी दयारी के लिए हमारी क्लास से जुड़ना है और वीडियो को सभी स पटा इंसर कमेंट को बताए उन्द टीचर है नामक खुस्तक को किस ने लिखा है बहुत ही बढ़िया कोश्चन ए फ्रेंड जल्दी से एंसर कमेंट सब्सक्र में टाइप करिये ज़िए लिए बिकल्ब नमबर ए और बी कुछ लोग ये कमेंट कर रहे हैं और भी सभी साथ इसको प्रेंट कर रहे हैं जल्दी से एंसर कमेंट कर रहे हैं जो कि गलत है इसका मेंटल एबिल्टी को लिखा है तरहन ने टीचर व्लद को लिखा है टरमन ने तीचर हियाँ फ्रेंड टान करे ज़्दा नमस्रेंग को लिखा है यहां बच्चे का संग्यानाथ में विकास सबसे अच्छे तरीके से परिभासित किया जा सकता है। यहां बच्चे का सब्सक्राइब करीब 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 जबी जो भी एंसर में देख पा रहा हूं लगभग लगभग सही आ रहे हैं। यहां बच्चे का संग्यानाथ में विकास की जिसमें बालक में सूझ वूझ और समझ का भाव उपन होता है। बच्चा के पर्यावण में ही अच्छे तरीके से परिभासि किया जा सकता है। अगला कोश्चन फ्रेंड सिच्छा जीवन में सिच्छा का कार है। अच्छे से अंतर राष्टी समझे करना विकास करना या राष्टी एकटा का विकास करना। चार विकलब फ्रेंट बिल्कु सिंपल से विकल्फ हैं तीजे साथे विकल्फ हैं आपको सिंपल सा एंस्टर कमेंड करके बताना इस कोजिंग के लिए सही जवाब के आप यह जल्दी से बताइए अंतराटी समझोते माने नहीं रखते उसके लिए और भी लोग होते हैं एक बिक्तिकत जीवन में सिच्छा के मारतों कर पुछा जा रहा है अंतराटी तनाव तो बनाई यह तनाव को दूर करना यह कर सकते हैं तो यह भी बिल्कुल गलत हो गया राष्टी एकता को बना रखन करेंगे तो अगले क्लास में आपसे डिसक्स करेंगे क्या तर्मन यह क्या फ्रेंट्समान नहीं है तो उसके वारे में कल क्लास में डिसक्स करेंगे को सकता अब ऊच्छे प्रब्लम हो गई और चैले ये वह हैं लेंगे स सब्सड़ाई के लेंगे राक्ष्ट की बात ठोड़ दिए जिस वातावाड में वहक्ति निमास कर रहा ईुथ वातावाड में एक प्रेये और रख हंप सिकनान या किस a car अगे चलिए को अगरा को सिच्छा है कि अगरा को सिच्छा है याघी जीवन परहयन चलने वाली प्रक्रिया विद्ध्ध्या मैं चाहूंगा सभी ताथि इसका जब्स साह 내내 सब्सक्राइब विद्यालाई गान तक सीमित होता है एक जो समाज को जारा मिलता है करते हैं लेकिन ऑफामार से हमेसा कुछ ना कुछ गरहन करता है जिसको भी सिच्छा का रूप दिया जाता है इसलिए जफ्रेंड जर्टक बिक्ति का स्चॉत इस बिद्शिबिद पर करता रहता है या तो परिवारते परिवारते समास से जिद भी वातावड में वहाँ के कुछ न कुछ वह तिछ्छा ग्रण करता रहता है इसलिए सिछ्छा एक जीवन परियंद चलने वाली प्रक्रिया है विकल्प नंबर सी के साथ चलेंगे सी हमारा बिल्कुल सही जवाब है सी इसलिए राइट अंसर सिछ्छा जीवन परियंद चलने वाली प्रक्रिया है कि मानती विकास के लिए ज्यां फ्रेंड पूचा जा रहा है इसको तोड़ा करें कि मानती विकास के लिए अध्यापक का कार्य है बालकों को सीखने के पूरे-पूरे अवसर पतान करें छाथ श प्रक्राइब के सारे लिए स्वास्त की और पूरा-पूरा ध्यान दे व्यक्तिकर्वेदों की वेदों की और ध्यान देते हुए उसके लिए समोची त्वातावन की व्युस्था करें उप्योगत तबी बेल्कुत दिंपर्दा कोस्टेन फ्रेंड पढ़ाक से अंसर पाइसे होगी तो बत्चा की मान्सिक योगता क्या है क्या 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 चीज बात दीखना चाहता क्या चीजे जानना चाहता है आप जहीं आप बिलकुल जब तक बच्चे आंस the का इसका बिल्कुल प्रेंड आपके क्लास उपर टेट यूपी टेट रीट एंपी टेट उन सभी परिछाओं के लिए बहुत इंपोर्टेंट है आगे जब बालत अपनी अतफलताओं के दोस्कों किसी और के उपर लादने की कोशित करके अपने तमाहां को कम करने का प्रयास करता है तो यह कि जैसे कि कि कजि कोई कि नहीं हो पाता है निकल नहीं पाता है पर्दोस देता है कि पर बहुत कठी एदल चाह से पर्दें इस परिखिंद निए ऊपने होता है कि फुल्ह को सबस्केकर किने पर faites बहुत सारे रीजन में जिस कार को हम नहीं कर पाते हैं। जैसे एक कहावत है। आप तभी लोग जानते होंगे शुनते होंगे चीठ प्रसिप्थ होंगे की नाच ने आंगन तेढ़ा। जिएえー दिए भींज़न जाने स्थापन समयोजित कर देना है इसलिए इसको क्या है अस्थापन समयोजित का नाम दिया जा जाता है जानते लिएगा फ्रेंड विकल्प नंबर सीज कोस्टन का बिल्कुर सही जवाब है अगला बच्चों का सभाव होता है नेट कोस्टन के लिए अपने एंसर कमेंट करें फ्रेंड बच्चों का सभाव होता है माता के अनकूल पिता के अनकूल दोनों के अनकूल या अपनी मित्र के अनकूल तो बताए फ्रेंड कमेंट करके बताए कि बच्चों का सभाव कैसा हो प्रद्दिनाग को यूट्यूब चैनल से मिलेंगी तो जिन्त आप्सेवने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वह चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को दबातेंगे और ज्यादा जानकारी के लिए आप टेलिग्राम एपिस्टाल करेंगे उससे फिना स्पेज ये दुर्गेश सरस करकर ये लैनिक दुर्गेश का जुड़ जाएए समझ क्लास के बीडियों पीडियेप नोर्स और क्लास के टाइमिंग सारी चीजे वहां से आपको एक अस्था सभाव होता है बिकल्प नमबर सीज कोस्टन का बिल्कुल सही जवाब है कि दोनों के अनकूल होता है जी हां माता और पिता दोनों के सभाव के अनकूल होता है बच्चों का सभाव इसलिए बिकल्प नमबर सीज कोस्टन का बिल्कुल सही जवाब क्योंकि जब बच्चे का सबसे पहले जब बच्चे का सामाजी करण का विकास परादम होता है तो परिवार्दी परादम होता है परिवार में माता और पिटा का प्रभाव बच्चे में सबसे ज़्यादा परता है इसलिए वह सभाव में उसके माता और पिता की गुड़ सब्ते जादा आते हैं तो विकल्प नंबर विकल्प नंबर सी इस कोस्टिन का विलकुल सही जवाब है आगे बड़े फ्रेंड गीजु भाई जिया फ्रेंड गीजु भाई को किस उपनाम से जाना जाता है गीजु भाई को किस उपनाम से जाना जाता है तो गीजु भाई फ्रेंड गीजु भाई का पूरा नाम गीजु भाई बदेका है तो भाई नाम से बाल गान्दी, चाचा या बाबा किस नाम के इनको जाना जाता है फ्रेंड बहुत इंपलता कोस्चन है तो गीजी भाई को जो उपनाम जिस नाम के उनको प्रशलिश है जिस नाम के वो जाना जाते हैं वहाँ नाम है फ्रेंड बाल गान्दु इनका एक प्रसित पुस्तेक है फ्रेंड उसका नाम याद रख सक सकते हैं विकल्प नंबर 20 को सभी और सिंपल सा एंसर है अगला अंतर मुखी वालक होता है आंप कि सभी के साथ मिलकर चलने वाल अंतर मुखी सब्सक्राइए नहीं चलता है वह यह कांथमे रहना पसंद करता है समास्याओं को पारसपरिक रूप से समझने वाला ये गुड़ आपके भाई पाई जाते हैं किसमें? ये गुड़ आपके पाई जाते हैं उबह मुखी बालकों में एकांट में विश्वास करने वाला बिल्कुल यही बिल्कुल सही जवाब है कि जो अंतर मुखी बालक होते हैं वह एकांत में रहना पसंद करते हैं इसलिए बिकल्प नंबर सी इस कोश्चन का विल्कुर सही जवाब हो जाएगा क्योंकि जो अंतर मुखी बालक होते हैं वह अपने आग को समाज की से दूर समझते हैं वह एकांट में रहना पसंद करते हैं वह किजी प्रखार का सोरगुल पसंद नहीं करते हैं तो विकल्प नमबर 30 कुश्टन का बिल्कुल सही जवाब है भाता एंव सारेरी विकास में उभाय निश्ट तर्थो है बिबिन आयू में विजिकार प्रिषिछ फुटन अनुभव पर निर्वर होना प्रिषिछण पर निर्वर होना उप्योग सबी बताइए जी समय करता है भाता और सारीर दोनों के विकास में कामर होता है, कामर रूप से भाग लेता है चलिए विकल्ब नमबर A और C एंसर आने चालू हैं, C और D परसिछण पंदर बर रहा हैं, भाता की बात कर रहा हैं भाता दिखने के लिए बालक में करशेचन की आउतक्ता नहीं होती है, भाता थीरे जैसे परसिश्ण अररे विकास का रिपा रहा ही अब जानते हैं कि श्हां मने का बच्चा क्या बोलता है कि कितने सब्सक्राइब लिए भास्ना और सारे विकास दोने के लिए जो 13 है आपका विधियों इस्पूतन है तो इस पुस्टिन काुल्कु सभी जवाब है अगला सिख्रा मन विजान की प्रकृति है और एजुके और ये संब्कूलोजी का नेचहर कैसा है मतलब कुछा जाए और इसा तो यदि भीन उर्व्ण commodity सिख्रा मन इस़ल जल जी आफसे नंबर सी को टायप करिये क्योंकि सिछा और मनों विज्ञान चला और व्ज्ञान दोनों है тशी का विल्कुल सही जवाब है सी इदर राइट अंदर फ्रेंड कि सिच्छा मनुष्विज्यान विज्यान भी है साथी साथ इसमें कला के भी अंत्र हैं कला का भी पार्ट इसमें जोड़ा गया है इसलिए यह दोनों का मिस्तंबलित रूप है विकल्प नंबर 30 ले इसको स्टन समाज का निर्माड करना भी सिच्छा के संदर में परिवास्ता किस मनुवे ज्यान क्या है सिच्छा को मंस्य और समपूर समाज का निर्माड करना चाहिए ..पनने का स्म astrekt बिल्कूल बी वाले साथ्वी के जवाब तई हैं डाक्टर राधा कृष्णन का यह कठन है कि सिछा को मनुस्त और संपूर समाज का निर्माण करना चाहिए तो विकल्प नंबर 20 कोस्टिन का बिल्कूल तई जवाब हैं अगला कोस्टन है थाधा की प्रमुक्विस्था नहीं है प्रवल जिग्यासा के प्रवित्ती अंकरण की प्रवित्ती अंत्रमुक्रीचत तांचे की प्रवित्ती उल्कूल सही है कीज़ों को इकठा करने की प्रविक्ति पाई जाती है जैसे क्या वता है कि वह खुछ करने की प्रविक्ति यह उसके बाद प्रबर जिग्याता है मतलब ही थी ये चीज Inf Kad और के अंदर भ्राबर बी रहस्थी है इसका मतलब जुनाई लमख्यां वर्य हे न की बहुना 스ंध ये कि पंपर्ण के अन्धर है किुए इस Frustrum डेश्चा की दो एक उइस को सही जवान को अगला छित्छा मनुविञ्यान के रहे सिट जान का केंड़रा ये का सिट्जा का आठका्ट पुस्टक का वर्तमान समय में घ्यारेट गश्या मowsDes बालक आधारी इस समय सिछा मनुविज्यान हो गया है तो इसलिए विकल्प नंबर इस कोश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। प्रभुत्वादि उपागम प्रजात्तान्ति उपागम श्पाइब निश्पचे रूप्ते विज्जालों की अनुपालन की बादता। इसस का बृषन कोश्चन का सही जवाब क्या है। कोटिंग जाब आगा है विकल्प नंबर B A C C B एंसर आने प्रारणव हो चुके हैं जियां विकल्प नंबर B इस कोश्चन का बिल्कुल सही जवाब है प्रजात आंत्रीक उपागम इस कोश्चन का बिल्कुल सही जवाब है कच्छा नियंतर की सरोतम विधी प्रजात आंत्रीक उपागम इस कोश्चन का बिल्कुल सही जवाब है अगला कोश्चन फ्रेंड इबाला के ब्यवहार में परिवर्थन के लिए किस ब्यवहार अध्यन की विधी का सहारा लिया जाता है बात कर रहें ब्यवहार में परिवर्थन के लिए किस ब्यवहार अध्यन विधी का सहारा लिया जाता है प्रतनावली विद्री उप्चार आत्मक विद्री या प्रियोग आत्मक विद्री विवहार परिवर्तन लाने के लिए किस विद्री का प्रियोग किया जाता है इंपोर्टन देखिये विवहार प्रियोपन लाने के लिए तकते पहले फ्रीन निजानात्मक परिष्ण करा जाता है और तत्ल्थ उत्यारात्मक परिष्ण के द्वारा उसकी विवहार में परिवर्तन लाया जाता है जिले विकल्प नंबर 30 कोश्चन का विलकुर सही जवाब है अगला कोश्चन फ्रेंड काटिल के अंसार बेक्सित के प्राथमिक सील के गुड़ बताईए जियां फ्रेंड काटिल के अंसार बेक्सित के प्रारंबिक सील के गुड़ बताईए 12, 20, 10 और 13 या फ्रेंड कैटिल, आर-बी कैटिल के अंसार, बैक्षित के प्रारंभिक सिल गुड कितने हैं? बारह हैं, वीस हैं, दस हैं, ते रहें इम्पोर्टेंट कैटिल, फ्रेंड, पठाक से अंसर कमेंड कर को बताएंड का तहीं जवाब क्या है? जन्सी से बताईए इस question का सही जवाब क्या है आर भी cattle ने बक्षित के प्रात्रमी स्टील गुड की जो तंग्छा बताई फ्रेंट वह बताईए बार है तो विकल्व नंबर ए इस question का बिल्कुर सही जवाब है काफी सासी सार हमारे बिल्कुर नंबर एक कमेंट कर रहे हैं आप सभी के जवाब बिल्कुर सही है एक दर राइट एंसर फ्रेंट तो ये ता फ्रेंट आज का आपका complete class मिलते हैं आप से कल की लेक्चर में तब तक के लिए बेटा बलग थैंक्यू गूट बार